Hello friends, welcome to my channel, this is Subhasis. आज हम लोग थोड़ा सा लाइव ट्रेड करेंगे। कल मैं वीडियो बना नहीं पाया था रात को। देखिए लाइव ट्रेड थोड़ा सा मैं ज़्यादा कर नहीं पा रहा हूँ क्योंकि आपको याद होगा 18, 19, 20 में बहुत लाइव ट्रेड करता था, क्योंकि उस टाइम पे स्मॉलर अकाउंट में ट्रेड करता था। एंड 21 के बाद से आपको पता है मैं पोजिशनल में शिफ्ट हो चुका हूँ। इसके लिए ज़्यादा टाइम नहीं होता है, कुछ पोजीशन ऑलरेडी रहते हैं तो ट्रेड करने कर नहीं सकता। तो अभी मेरे पास कुछ पोजीशन नहीं है यहाँ पे। तो बहुत सारे लोग बार बार पूछते हैं सर स्कैल्पिंग कैसे होता है। आपको पता है मैं ऑप्शन बाइंग भी करता था, ऑप्शन सेलिंग भी किया हूँ, स्कैल्पिंग भी किया हूँ, इंट्राडे में भी किया हूँ, एंड उसके बाद मैं अभी पोजिशनल ट्रेड में कंसिडर कर रहा हूँ। तो that doesn't mean that कि प्राइस काम नहीं करता। इशू यहाँ हो जाता है कि नहीं, आज हम लोग प्लान करेंगे लेट्स से 900 क्वांटिटी हम लोग ट्रेड करेंगे और 6 से 7 लाख मैक्सिमम यूज होगा और हम लोग का स्टॉप लॉस रहेगा डे भर का सिक्सटी या फिर सेवेंटी रुपीज़ का एसएल रहेगा कि नहीं। अगर सेवेंटी रुपीज़ एसएल चला जाता है हम लोग ट्रेडिंग बंद कर लेंगे और हम लोग का टारगेट सेम 120 से लेकर 140 पॉइंट्स का रहेगा, क्योंकि मैं हमेशा रिस्क टू रिवॉर्ड पे बिलीव रखता हूँ। तो हम लोग अगर डे का सेवेंटी रुपीज़ एसएल प्लान करते हैं, 120 140 हम लोग प्लान करेंगे। एंड ओवर ट्रेडिंग ना हो जाए उसके लिए मैक्सिमम अगर मैं स्कैल्प कर रहा हूँ तो डेफिनेटली पाँच छः ट्रेड तो हो सकता है ले ले, तो मैक्सिमम सेवन एट ट्रेड्स हम लोग प्लान करेंगे। अगर इसके अंदर आ जाता है प्रॉफिट वेल एंड गुड, तो हम लोग इतना प्लान करेंगे। आई होप आपका ये प्लान हो गया होगा। तो चलिए मैं दूसरे अकाउंट में ऑलरेडी ट्रेड ले चुका हूँ। अभी हम लोग स्कैल्पिंग पे कुछ देखते हैं फाइव मिनट चार्ट से। तो पहला पॉइंट है 42,270 या 80 के ऊपर हम लोग बाई करने के लिए सोचे थे, ये हम लोग को क्लियर कट था, लेकिन मार्केट थोड़ा सा नीचे आ गया। एज ए स्कैल्पर राइट, आपको स्मॉलर स्मॉलर टाइम फ्रेम में ट्रेड करना चाहिए एंड 9 से लेकर 10:30 के अंदर आपको 9:15 से लेकर 10:15 या 1 आवर के अंदर आपको अपॉर्चुनिटी मिलती है, ठीक है। तो डेफिनेटली हम लोग कुछ ट्रेड लेंगे। I am just waiting for कि नहीं कुछ अगर ट्रेड मिलता है तो हम लोग प्लान करेंगे यहाँ पे। स्टिल मेरे लिए थोड़ा सा मार्केट बुलिश होना चाहिए करंट लेवल से, क्योंकि नीचे की तरफ मार्केट ट्राई कर चुका है, यहाँ पे भी स्विंग बनाया, यहाँ पे भी स्विंग बनाया, तो डेफिनेटली यहाँ से थोड़ा सा मार्केट को रिवर्स करना चाहिए। तो बस मैं उसी के लिए वेट कर रहा हूँ कि एक परफेक्ट प्लेस पे एंट्री मिले। क्यों तो यहाँ पे मैंने कॉल बाय किया है और स्टॉप लॉस समय अराउंड इसी लेवल के आसपास है और मेरा टारगेट रहेगा यहाँ पे हम लोगों का एग्जिट हो समय अराउंड इस लेवल के आसपास। जैसे मैं बोल रहा था थोड़ा सा जिस लेवल पे ट्रेड कर रहा है, बाइंग के लिए ट्रेड कर रहा है, तो मैंने वेट किया, यहाँ से मैंने बाई नहीं किया क्योंकि कंटिन्यूसली वॉलेटिलिटी थी। यहाँ पे एक स्पाइक लगा के मार्केट नीचे आया। जनरली क्या होता है, मैं आपको बार बार एक पॉइंट बताता हूँ, जब भी एक लेवल से फास्ट सेलिंग या फिर इमेजिन करो फास्ट सेलिंग आ गया या फिर एक जगह पे नीचे गया और फास्ट बाइंग आ गया, तो ये सारे लेवल ना थोड़ा सा रिटेस्ट करने के लिए मार्केट जाता है। कल भी आप देखे होंगे एक शार्प बाइंग हुआ फिर इमीडिएटली सेलिंग आ गया पाँच दस मिनट के अंदर, तो वो लेवल रिटेस्ट करने के लिए चले जाता है। तो उस कॉन्सेप्ट में मैंने इसको यहाँ पे ट्रेड किया और मेरा टारगेट यहाँ पे एसएल यहाँ पे, तो ये चीज़ गुड अच्छा दिख रहा है। तो मेरा पहला टारगेट के नहीं ये पहले क्रॉस हो जाएगा और ये क्रॉस करते ही साथ ये फ्लो में निकल जाएगा। हम लोग का टारगेट आ सकता है कि नहीं यहाँ तक हम लोग को पहुँच जाए, तो हम लोग को पहला ट्रेड में थोड़ा बहुत प्रॉफिट हो और हम लोग निकालेंगे कहाँ पे, समय अराउंड इस लेवल पे हम लोग निकालेंगे। पहला टारगेट मेरा यहाँ पे है, Which is look like कि नहीं हम लोग को प्रॉफिट मिल चुका है या फिर मिल रहा है, ऑलमोस्ट ये टच कर गया जिस तरीके से प्लान था। अभी मैं वेट करूंगा, यहाँ पे हम लोग एक प्रॉफिट बुक करेंगे समय अराउंड forty two thousand two hundred sixty seven seventy के आसपास, ट्वेंटी वन थाउजेंड अभी दिख रहा है। विल वेट, थोड़ा सा क्रॉस होने दीजिए ये लेवल। तो अभी हम लोगों का टारगेट यहाँ पे आप देख रहे होंगे आ रहा होगा ऑलमोस्ट, और थोड़ा सा बीस पॉइंट और बाकी है। एक पॉइंट बहुत सारे लोग सोच रहे होंगे सर इसको अगर हम लोग होल्ड कर देंगे तो बहुत अच्छा प्रॉफिट मिल सकता है, लेकिन मेरा इंटेंशन है आज आपको स्कैल्पिंग, क्योंकि ये लेवल पे जिस तरह से मैंने बोला अगर होल्ड करेंगे तो चांसेस है पाँच सौ तक भी आ जाए, लेकिन एक ट्रेड में वो मज़ा नहीं आएगा, हम मल्टीपल ट्रेड लेंगे सो that आप लोग सीख पाओ। तो एक्सप्लेन करते हैं फोर्टी थाउजेंड यहाँ पे मेरा टारगेट था, ये आ भी गया था, ठीक है। थोड़ा सा वेट करते हैं, एक बार इसको ब्रेक करने देते हैं ये लेवल के आसपास और एक बार आने देते हैं, और थोड़ा सा हो सकता है कि नहीं यहाँ पे होल्ड करें, फिफ्टी सेवन सिक्सटी के आसपास आने देते हैं, then will book the profit. चालीस हज़ार के आसपास uh, चल रहा है अभी, sixty two, sixty nine, fifty, fifty five thousand में हम लोगों ने बुक किया। देखिए मैं स्टिल बोल रहा हूँ कि नहीं ये कंडीशन में इतने लोगों ने होल्ड किया होगा, स्टिल चांसेस है पाँच सौ तक ये आ जाए, लेकिन मेरा इंटेंशन है आपको स्कैल्पिंग सिखाना। तो हम लोगों ने यहाँ पे ट्रेड लिया, स्टॉप लॉस यहाँ पे प्लान किया, यहाँ पे साठ सेलिंग हुआ था, तो डेफिनेटली ये एक अच्छा मोमेंटम दिया और पहला टारगेट हम लोग का ये रहा। ये हम लोग का एक स्कैल्पिंग हो गया, वन पॉइंट टू हम लोग का टारगेट है, सेवेंटी थाउजेंड हम लोग लॉस कर सकते हैं। बहुत सारे लोग के नहीं सर यहाँ से लॉस भी हो सकता है, यहाँ से प्रॉफिट भी हो सकता है, बहुत सारी चीज़ें हो सकती है। मेरा इंटेंशन ये है आपको चार या पाँच ट्रेड लेके बताऊँ या दो तीन ट्रेड लेके बताऊँ स्कैल्पिंग के अंदर किस तरीके से स्मॉल स्टॉप लॉस में भी अच्छा प्रॉफिट हो सकता है और वॉलेटिलिटी डे पे भी, ठीक है। तो अभी थोड़ा सा वेट करते हैं, मैं नेक्स्ट ट्रेड के लिए फिर एंट्री के लिए वेट करूंगा। अभी हम लोगों को एक अच्छा प्रॉफिट यहाँ पे मिल चुका है फिफ्टी फाइव थाउजेंड का। अभी वेट करते हैं, नाइन हंड्रेड में हम ट्रेड किए थे, जस्ट वेट फॉर it कि नहीं नेक्स्ट ट्रेड कब मिलेगा। जिस तरीके का वॉलेटिलिटी है, चांसेस है कि नहीं ये हो सकता है कि थोड़ा सा डीप करेक्शन भी कर दे, चांसेस आर वेरी हाई, क्योंकि जब भी वॉलेटिलिटी मॉर्निंग में दिख जाता है तब मुझे समझ में आ जाता है कि नहीं वॉलेटिलिटी दिन भर रहने वाला है। ये छोटे छोटे प्राइस पॉइंट जब आप रेगुलर ट्रेड करोगे तभी आपको समझ में आएगा। तो मेरे लिए अभी पुट के साइड भी प्रॉफिट कमा सकते हैं, ऐसा नहीं कि पुट के साइड हम लोग कमा नहीं सकते, बस मैं वेट कर रहा हूँ कब हम लोग को एंट्री मिले। अगर थोड़ा सा करेक्शन होता है तो हम लोग को थोड़ा सा पुट के साइड भी मिल सकता है। मैं पुट में एंट्री किया यहाँ पे और हम लोग जल्दी इसको प्रॉफिट बुक करेंगे। इसके पीछे का भी रीजन है, जस्ट वेट फॉर इट. सात हज़ार, छः हज़ार, ग्यारह हज़ार, बारह हज़ार हम लोग को ऑलमोस्ट जितना मुझे चाहिए था ऑलमोस्ट मिल चुका है। बस यहाँ पे हम लोगों को मिल गया, ओके सॉरी छः हज़ार मिला, मैं थोड़ा सा बारह पंद्रह हज़ार सोच रहा था। तो और एक हम लोग का स्कैल्प हो गया जो हमको सिक्स थाउजेंड दिखाया। और मैंने ये पॉइंट आपको बताया था कि नहीं, जनरली क्या होता है जब मॉर्निंग आवर के अंदर वॉलेटिलिटी रहती है, राइट, ये वॉलेटिलिटी आपने देखा तो ये दिन भर रहने का चांसेस है। तो दैट मीन्स अगर यहाँ से ये एक बार क्रॉस किया फोर्टी टू थाउजेंड थ्री हंड्रेड के आसपास अगर नीचे आ रहा है तो हो सकता है थोड़ा सा डीप करेक्शन करे। एक पॉइंट ध्यान में रखो, बहुत सारे लोग बार बार ये एक्सपेक्ट करते हैं एक ऐसा सेटअप बता दो जिसके अंदर प्रॉफिट हो। मैं आपको फाइव पी एम हो गया, इनसाइड कैंडल हो गया, ये सारे प्लान किया। आने वाले टाइम में ऑफलाइन क्लासेस रहेंगे भी। जितने लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अकाउंट खोल रहे हैं या ट्रेड कर रहे हैं, जो लोग कंटिन्यूसली ट्रेड कर रहे हैं, मैं उनको पर्सनली बुलाने वाला हूँ और उनको सिखाने वाला हूँ। क्योंकि देखिए एक पॉइंट यार मेरे को, ट्रेडिंग कभी मनी मेकिंग मशीन नहीं हो सकता। आपको ये फील आना चाहिए कि नहीं आप एक ट्रेडर बन रहे हो, लॉसेस कर रहे हो, प्रॉफिट कर रहे हो, बी प्राउड ऑफ इट कि नहीं आप समझ रहे हो। आप बस अगर एटीएम मशीन की तरह देख रहे हो कि नहीं अरे पैसा मिल रहा है, ये मिल रहा है, तो इससे कभी आप ट्रेडर बन नहीं पाओगे। इट्स ए बिजनेस, इसको आप मजे लो कि नहीं मार्केट नीचे आया, लॉसेस हुआ, प्रॉफिट हुआ, लॉसेस हुआ, इस तरीके का ट्रेड मिलेंगे, ट्रेड मिस होंगे, जस्टिफाई होगा आप। लेकिन वो एक वो एरा में निकल चुके हो कि नहीं एक ऐसा सेटअप मिल जाए जिसके अंदर बस पैसे ही पैसे मिले, ये नहीं होता है। It's all about probability, risk management, money management, ये सारे अपने आप को डिसिप्लिन बनाना, तो आपको एक खुशी मिलेगा कि नहीं हाँ आप एक ट्रेडर हो, धीरे धीरे आप ट्रेडिंग सीख रहे हो। तो मेरा इंटेंशन वहाँ पे हमेशा रहता है कि नहीं अच्छा प्रोबेबिलिटी वाला ट्रेड बताओ और जिस तरीके से मैं प्राइस को समझाऊँ वो पहले आपको समझाऊँ, सो दैट कि नहीं आप ट्रेड सेटअप खुद बना पाओ। तो चलिए अभी थोड़ा सा मैं देखता हूँ कहाँ पे एक ट्रेड हम लोग का कॉल के साइड मिस हुआ है, बट ठीक है, नो इशू। मैं आपको समझाते समझाते एक ट्रेड हम लोग ले सकते थे कॉल के साइड पे। ओके सिक्सटी टू, ठीक है, हमको मिलेंगे ट्रेड क्योंकि स्कैल्पर्स के लिए हमेशा ट्रेड रहता है, डोंट वरी अबाउट इट. यहाँ से यहाँ मूव किया हम लोगों ने पैसा कमाया, मार्केट यहाँ से यहाँ मूव किया कुछ तो कमाए। अभी मार्केट थोड़ा सा ब्रेक करने की कोशिश कर रहा है, जैसे मैंने बोल रहा था कि नहीं जब ये नेगेटिव था तब भी कॉल परचेस कर सकते थे, बट थोड़ा सा मिस हो गया क्योंकि मेरा एंट्री मिस हो गया, तो मैं नेक्स्ट ट्रेड वेट करूँगा क्योंकि as a scalper don't worry about it, आपको ट्रेड्स मिलेंगे, भले वो पचास पॉइंट के लिए हो, दस रुपये के लिए हो, पाँच रुपये के लिए, ट्रेड लेकिन मिलेंगे। लाइक I said एक अपॉर्चुनिटी हम लोग का कॉल पे मिस हुआ था, मैं यहाँ पे एंट्री लेना चाहता था लेकिन बाय द टाइम डिस्कशन ये चला गया, फिर उसके बाद मुझे सुइटेबल मिला नहीं एंट्री पॉइंट, ठीक है, नो इशू, जाने देते हैं, जाने देते हैं। कभी भी ट्रेड मिस हुआ है तो वेल एंड गुड, लेकिन आपको समझ में आ गया हो जिस पॉइंट पे आप रिवाइंड करके भी देख सकते हो। एक पॉइंट में, इस पॉइंट में मैंने आपको बताया था कि नहीं कॉल का अपॉर्चुनिटी हम लोग का मिस हुआ और उसके बाद मार्केट नीचे नहीं आया। एज पर स्कैल्पर ये बड़ा इंपॉर्टेंट है कि नहीं आपके लेवल से मार्केट नीचे नहीं आया और ऊपर जा रहा है। तो ये आप अगर देखोगे, समझोगे वीडियो को पूरा स्टार्टिंग से एंड तक दो बार देखोगे तो आपको ये छोटे छोटे पॉइंट कौन से टाइम पे मैं बता रहा था, कौन सा टाइम पे एंट्री हो सकती थी। Don't worry, as a scalper trade मिलेंगे क्योंकि स्कैल्पर के लिए दस पंद्रह बीस तीस चालीस रुपये मायने रखते हैं, तो इसके लिए डोंट वरी कि नहीं हमको ट्रेड नहीं मिले इमीडिएटली ये सी के साइड जाकर पी के साइड फिर रिटर्न। तो स्कैल्पर्स लोगों के लिए बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट होगा कि नहीं एंट्री करो आउट करो। जैसे यहाँ पे हम लोग छः हज़ार भले कमाए लेकिन सही टाइम में आउट हो गए, इन हुए आउट हुए। Okay okay, what a candle, okay good good. तो अभी मैं एज ए ट्रेडर आपको एक पॉइंट बताना चाहूँगा, कभी भी ना ये जो स्पाइक होते हैं या फिर ये जो नीचे आ रहे हैं इसमें ना ट्रेड लेने का कोशिश मत करना है बिगिनर स्टेज में, क्योंकि इससे आपका हाथ जल सकता है। हो सकता है ये नीचे आया फिर इमीडिएटली ऊपर चला जाएगा, तो इट्स ऑलवेज बेटर सॉलिड आपको प्राइस दिखने दीजिए फिर ट्रेड करेंगे। लेकिन जिस तरीके कैंडल बनाया है मार्केट नेगेटिव दिख रहा है, ठीक है। मैं वेट करूँगा ट्रेड लेने के लिए। एक मुझे लग रहा है पाँच दस मिनट लगेगा नेक्स्ट ट्रेड मिलने के लिए, आ, क्योंकि वॉलेटिलिटी बढ़ चुका है। ओके, स्टिल जिस पॉइंट पे मार्केट है, देखिए ये पॉइंट पे मैं बात कर रहा था, मार्केट नीचे आया, आप ट्रेड ले लोगे, इमीडिएटली रिवर्स हो गया, तो यहाँ पे आप फंस जाओगे, तो इससे आपका लॉसेस हो गया, फिर नेक्स्ट ट्रेड लेने में आपको कॉन्फिडेंस नहीं आएगा। और ऑलवेज बेटर कि नहीं वेट फॉर इट, क्योंकि वॉलेटिलिटी मॉर्निंग से दिख रही है, तो आज दिन भर वॉलेटिलिटी रहेगा, ये हम लोगों ने डिस्कस कर लिया है। अभी बस हम वेट करते हैं कि नहीं अच्छे ट्रेड्स एंट्री मिले। ओके, तो ये 300, 250, 200 वॉलेटिलिटी है, तो मैं थोड़ा सा वेट करता हूँ। एग्जैक्टली देखिए किस तरीके का वॉलेटिलिटी है एक ही कैंडल के अंदर। अगर आप लोग देखोगे ओपन हुआ था 278, ये चला गया 350, 70, 80 पॉइंट ऊपर, फिर नीचे चला आया 78 पॉइंट नीचे, मतलब टॉप से डेढ़ सौ पॉइंट नीचे, 100 पॉइंट ऊपर, 50-60 पॉइंट ऊपर नीचे, तो इससे आप फंस जाओगे। इट्स ऑलवेज बेटर कि नहीं जस्ट होल्ड योर नर्व्स कि नहीं टाइम आएगा तो ट्रेड लेंगे, डोंट पैनिक। तो हम लोगों ने यहाँ पे 900 क्वांटिटी परचेस किया है, सात हज़ार, आठ हज़ार, सात हज़ार, पाँच हज़ार, आठ हज़ार। ओके, थोड़ा सा आई थिंक रिवर्सल हो रहा है। हम्म, एक हज़ार जो हम लोगों ने प्रॉफिट कमाया था वो थोड़ा सा मे बी लॉसेस में जा सकता है, ज़्यादा देर के लिए वेट नहीं करेंगे हम लोग। ओके, हम्म, ट्रिकी दिख रहा है, ये रिटेस्ट करने आएगा जैसे मुझे लगा, विल सी। ज़्यादा लॉसेस तो प्लान नहीं करेंगे। मार्केट थोड़ा सा पॉजिटिव ही दिख रहा है, तो हम लोग इससे बाहर ही हो जाते हैं, क्योंकि जिस लेवल पे होल्ड कर रहा है लुक लाइक के पॉजिटिव साइन। बस एक हम लोगों को ये रिटेस्ट करने आ जाए तो हम लोग निकाल लेंगे। 5000 थोड़ा सा प्रॉफिट मिलना स्टार्ट हुआ है ना ना 2000, 3000, ओके 4000 आई थिंक बेटर है। थोड़ा सा वेट करेंगे और एक बार 9000 का लॉस हुआ। ओके फाइन, नो इशू। अभी हम लोग वेट करेंगे। एक ट्रेड में लॉस हुआ है हम लोगों को। कॉल एक स्क्रीन में ट्रेड करना थोड़ा सा डिफिकल्ट रहता है स्कैल्पिंग, क्योंकि आपको बार बार मल्टीपल स्क्रीन देखने रहते हैं। मुझे चार्ट इन डिटेल्स में देखना रहता है, छोटे स्क्रीन में थोड़ा सा डिफिकल्ट रहता है आपको एक स्क्रीन में दिखाने के लिए। ओके, तो हम लोगों का एक लॉसेस हुआ, दो प्रॉफिट हो चुका है। मार्केट थोड़ा सा नीचे दिख रहा है, तो हम लोग और एक ट्रेड पीई के साइड में लेने वाले हैं। I am just waiting for a confirmation. एक हम लोग को 15 से 20 रुपये का मोमेंटम फिर से मिलने वाला है, तो just I am waiting for the entry price. जैसे ये ब्रेक करेगा थोड़ा डीप करेक्शन होगा समवेयर अराउंड इस लेवल तक, one eighty five, one eighty seven ये पॉइंट पर 30 से 40 रुपये हम लोग जैसे ये ब्रेक करेगा हम लोगों को 185 इस लेवल तक आ सकता है। तो बस मैं उसी के लिए वेट कर रहा हूँ कि अगर एक एंट्री मिलता है तो हम लोग वहाँ पे लेंगे। Forty two thousand one eighty five तक हम लोग का टारगेट रहेगा प्राइस के हिसाब से। तो मैं बस वेट कर रहा हूँ कब ये ब्रेकआउट दे नीचे की तरफ, थोड़ा सा ब्रेकडाउन हो हम लोग ले लेंगे। ट्वेंटी, फोर्टी टू थाउजेंड के आसपास, टू ट्वेंटी, हाँ अरे ये क्यों लेट हुआ, ये लेट क्यों हुआ, ये बहुत लेट हुआ। आप देखें बहुत ज़्यादा लेट हुआ, मार्केट आया 207। इसलिए मैं बोलता हूँ कि नहीं अच्छा प्लेटफॉर्म नहीं हुआ तो आप फंस सकते हो। पुट की तरफ हम लोगों ने बाई किया, स्टिल हम लोग को पैसा क्यों नहीं मिल रहा? 180, 190, I don't know पैसा क्यों नहीं मिल रहा है। हाँ ये होना स्टार्ट हुआ, हम लोग का 185 तक टारगेट था। ये बहुत ज़्यादा डिले एंट्री, मतलब एंट्री हुआ, परफेक्ट प्लेस पे हम लोग को एंट्री नहीं मिला, सेकेंड्स के बाद मिला, पता नहीं ये इशू आ जाता है। 185 तक का हम लोग का टारगेट था। जस्ट वेट, थोड़ा सा वेट करते हैं। एंट्री बहुत लेट मिला हम लोगों ने जब एंट्री लिया। यही होता है स्कैल्पिंग में, if your platform is not supporting you तो बेटर है उस दिन नहीं होने वाला है कुछ, ठीक है। टू हंड्रेड तक आया, वन नाइन्टी थ्री आ गया, one ninety two, one seventy three, great great point. ये देखो मैंने एंट्री फिर से किया, लेकिन okay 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 sorry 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 मैंने एग्जिट करना है। आ, चलो ठीक है, 28,000 हो गया हम लोगों का। मैं दो क्वांटिटी बाय कर लिया था गलती से, ठीक है चलो ठीक है, हो गया आप लोगों का। और एक स्कैल्प हो गया, हम लोग को 84,000 का प्रॉफिट मिल गया। यहाँ पे एंट्री किया, हम लोग का टारगेट था 42,185 तक टारगेट था, 185 आ गया। इसके बाद मैं अभी वेट करूँगा, इसके बाद मैं इसको होल्ड नहीं करूँगा। देखिए ये बाइंग के लिए था, हम लोग सेलिंग के लिए वेट कर रहे हैं। मुझे पता है अगर ये ब्रेक करेगा 30 से 40 रुपये मिलेगा, वो मिल गया। और इसमें मैं बड़ा ट्रेड प्लान नहीं कर सकता। मेरा पोजिशनल में अगर यहाँ तक आ जाता है तो मैं पोजिशनल का मेरा एसएल निकाल दूंगा, क्योंकि और मुझे मज़ा नहीं है इसके अंदर। थोड़ा बहुत होंगे लॉसेस तो नहीं होंगे क्योंकि फ्लैट एंड ऑल कुछ चल रहा होगा। समवेयर अराउंड इसी लेवल पे मैंने परचेस किया था पोजिशनल के लिए, ठीक है। अगर नीचे आता है तो हम लोग निकालेंगे। लेकिन I hope आपको ये समझ में आ गया किस तरीके से होता है। थोड़ा सा लेट एग्जीक्यूशन हुआ, इसके कारण थोड़ा कन्फ्यूजन है। और देखिए मैं स्कैल्पिंग में जैसे मैंने बोला मेरे को दो स्क्रीन चाहिए so that can I can see clearly chart, मैं क्लियरली चार्ट और मेरे को प्लेटफॉर्म अच्छा चाहिए। इसके लिए मैं Fyers में ट्रेड करता था क्योंकि वहाँ पे एग्जीक्यूशन बहुत फास्ट होता है और आपको दो स्क्रीन की जरूरत नहीं पड़ती, क्योंकि आपका ऑर्डर एग्जीक्यूशन यहाँ पे होगा, आप चार्ट्स पे भी बाई सेल कर सकते हो, बाई सेल। तो ये स्कैल्पिंग के लिए मुझे बहुत अच्छा लगता है। पोजिशनल के लिए मैं अभी यूज कर रहा हूँ, इन फ्यूचर में मैं भी चेंज कर सकता हूँ, तो ठीक है। तो 84,000 इन Fyers में आप अकाउंट खोल सकते हो फ्री ऑफ कॉस्ट में। अभी इन फ्यूचर अगर वो चार्जेस ले लेंगे that I don't know. AMC and account opening charges दोनों फ्री है। तो फिर से ये देखिए ऊपर की तरफ आ गया। इसके लिए मैं बोल रहा था 42,185 तक हम लोग का टारगेट होना चाहिए, जो कि हम लोग को मिल चुका है। I hope अभी आपको समझ में आ गया होगा किस तरीके से दोनों साइड स्कैल्पिंग में पैसा मिल सकता है। हमेशा एक पॉइंट ध्यान में रखो, और मैं ज़्यादा ट्रेड प्लान नहीं करने वाला क्योंकि ऑलमोस्ट 10 बज रहा है, मुझे भी थोड़ा सा काम है। एंड सेकंड थिंग, इसके बाद अगर मैं ट्रेड करूँगा चांसेस है कि नहीं यहाँ पे लॉसेस भी हो सकता है, ओवर ट्रेडिंग भी हो सकता है। तो हमेशा स्कैल्पिंग में ये रूल लिख लो, आपके लाइफ में हमेशा काम में आएगा कि नहीं, फर्स्ट पॉइंट आ जाता है डे भर का एसएल क्या है। जैसे हम लोगों ने डिस्कस किया था sixty to seventy rupees day भर का एसएल है हम लोग का, जितना भी ट्रेड ले रहे हो सिक्सटी टू सेवेंटी रुपीज़, ये आपका पहला कंडीशन हो गया। टारगेट क्या होना चाहिए डे भर का 120 से 140 पॉइंट ये होना चाहिए, क्योंकि कभी कभी क्या होता है आप पहला ट्रेड ले लिए और फ्लो में ही 140 30 रुपीज़ मिल गया तो बेटर है बंद कर दीजिए, क्योंकि आपका डे का टारगेट आ चुका है, उसके बाद ओवर ट्रेडिंग हो जाए। जैसे मैंने बोला था, इसके बाद अगर मैं ट्रेड लेता हूँ तो चांसेस है कि ओवर ट्रेडिंग हो जाए, टेन ओ क्लॉक के बाद मोमेंटम भी नहीं रहेगा। और उसके बाद try to capture the first hour, क्योंकि फर्स्ट आवर में ज़्यादा मोमेंटम रहता है, वॉलेटिलिटी हुआ या ट्रेंडिंग रहा तो पहले आवर में हो जाएगा। इसके बाद अगर हम ट्रेड लेंगे चांसेस है कि नहीं प्रीमियम डीके होते रहेंगे एंड लॉसेस भी होने का चांसेस है। और जिस तरीके का मार्केट अभी दिख रहा है, अगर ये गलती से आज का डे का लो अगर क्रॉस करता है तो चांसेस है ये फोर्टी टू थाउजेंड तक भी चला जाए। अगर वहाँ तक चला जाएगा तो और एक स्कैल्पिंग का अपॉर्चुनिटी मिल सकता है, लेकिन इट्स बेटर कि नहीं जाने दो, क्योंकि मॉर्निंग से प्रॉफिट हो चुका है। And one more third point है, दो पॉइंट हो गया आप लोगों का। थर्ड पॉइंट ये है कि नहीं कितना ट्रेड प्लान करना चाहिए दिन भर में। आप भले स्कैल्प कर रहे हो, लेकिन मैं जनरली जैसे मैंने बताया कि नहीं पाँच छः ट्रेड प्लान करना चाहिए, उससे ज़्यादा नहीं। हमारा तीन में प्रॉफिट हुआ, एक में लॉस हुआ, ऑलरेडी चार पाँच ट्रेड हो चुका है और हम लोग को दस ऑलरेडी दस के आसपास हो चुका है। दैट मीन्स हम लोग का डे का काम हो चुका है और एक एक्सेस ट्रेड अगर लेंगे तो चांसेस है लॉसेस हो सकता है। तो ये तीन चीज़ों का ध्यान में रखना हमेशा जब भी ट्रेड करते हो। फर्स्ट थिंग डे भर का लॉसेस क्या होगा, डे भर का टारगेट क्या होगा और कितने ट्रेड प्लान करोगे दिन भर में, पाँच छः दस कितना। तो ऑलरेडी हम लोग चार पांच ट्रेड प्लान कर चुके हैं। अभी चांसेस है थोड़ा सा नेगेटिव हो चुका है, क्योंकि जिस तरीके से ये ब्रेकआउट होकर फेलियर हुआ है, नीचे की तरफ आ रहा है, चांसेस है हम लोग को नीचे की साइड एक अच्छा ट्रेंड मिले और मेरा पोजीशनल में तो एसएल हिट होने वाला है, दिख रहा है। एंड थोड़ा सा वेट करेंगे और, और ट्रेड प्लान नहीं करते। आई होप आपको समझ में आ गया होगा, वीडियो बहुत बड़ा हो जाएगा। इन फ्यूचर जब भी टाइम मिलेगा मैं ट्राई करूँगा कुछ पॉइंट्स बताने के लिए या कुछ चीज़ें और एक्सप्लेन करने के लिए। अभी के लिए फ्रेंड्स इतना ही। वीडियो चला तो like and friends, thank you.